अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, अब हम Variables के बारे में पढ़ेंगे। ये बेसिकली Intermediate course है। अगर आपने बेसिक कोर्स नहीं लिया फ्रंट एंड का तो वो भी देख लें, उसमें हमने बेसिक चीज़ें क्लियर की थी। इसमें हम Intermediate लेवल पर जाएंगे और हम चीज़ों को देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको गूगल पे जाके दिखाता हूँ। ये, ये तो एन आई टी नहीं आ रहा, चल खैर। अच्छा, Variables क्या होता है? Basically variables are used to hold data values. मैं इसको पेन ले लेता हूँ। मैं यहाँ पर फॉर एग्जांपल एक मेरे पास, मैं देखता हूँ कि अब मैंने एक गेम है फॉर एग्जांपल, उसमें आपसे एक नेम ले लिया जाता है, आपका फर्स्ट टाइम नेम लिया जाता है, ठीक है, और फिर उसी नेम को वो फर्स्ट टाइम लेते हैं लेकिन बार बार उस गेम में यूज़ हो रहा होता है, ठीक है। तो इसका मतलब है वो आपसे नेम लेकर आपका Variables में स्टोर कर दिया जाता है। वो Variable इसलिए काम आते हैं, ठीक है। तो Variable बेसिकली कहते हैं चेंज को, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ ये Variable है साइज़ नाम का, ठीक है, और उसमें मैंने वैल्यू स्टोर करनी है, कोई भी वैल्यू हो सकती है, फाइव ले लेते हैं, ठीक है। अब फाइव को मैंने इस Variable में स्टोर करना है, तो मैं वेर के कीवर्ड को यूज़ करते हुए Variable को बना सकता हूँ, ठीक है। वेर के keyword, var size is equals to five, ठीक है। तो अब मैं इस तरह से Variable को बना सकता हूँ, var size is equals to five. तो साइज़ नाम का Variable बना memory में और उसमें फाइव स्टोर हो गया। तो अब ये फाइव जो है ये Variable के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएगा इज़ इक्वल टू की मदद से। Is equal to is use to transfer the value into the variable. तो अब ये उसमें ट्रांसफ़र हो गया, ठीक है। I hope कि आप अंडरस्टैंड कर रहे होंगे कि किस तरह से Variable क्या होता है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं javascript वाली फ़ाइल पे आ जाता हूँ और यहाँ पे Variables बनाते हैं और उनको जो है ना वो करते हैं फंक्शन, उनको यूज़ करते हैं। फंक्शन बना, यहाँ पर मैंने ऑन लोड का फंक्शन लगा दिया। यहाँ पर मैं <laughs> लेट्स क्रिएट Variables, ठीक है, Variable हम बनाते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा वेर और यहाँ पर लिखा फॉर एग्जांपल यहाँ पर लिखा एज लिखा और यहाँ पर मैंने स्टोर कर दिया ट्वेंटी टू, ट्वेंटी वन, ठीक है। और यहाँ पर इस केस में हुआ क्या है कि twenty one is transferred to the variable age variable, age variable में ट्वेंटी वन ट्रांसफ़र हो चुका है, ठीक है। और मैं एक और भी बनाता हूँ, Variable हाइट का एक बना लेता हूँ, height age, height is equals to five point three, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने, मैंने पॉइंट वाली वैल्यू ट्रांसफ़र की है, ठीक है। तो five point three is stored in height variable. आप स्टोर्ड ले लो, ट्रांसफर्ड ले लो, जो मर्ज़ी ले लो, मैं आपकी आसानी के लिए दो तीन चीज़ें जो है ना वो मैं बताऊंगा। Variable letter is equals to A, यहाँ पर ए मैंने ट्रांसफ़र किया, ठीक है, ए मैंने ट्रांसफ़र किया, तो letter A is transferred A is shifted, shift कर दो कि शिफ्ट हो गया उन्हें, ठीक है, is to the later variable, later variable में वो शिफ्ट हो गया है, ठीक है। उसके बाद हम एक और भी बना लेते हैं Variable स्ट्रिंग, नहीं स्ट्रिंग नहीं कहते, सेंटेंस, ठीक है। सेंटेंस के नाम से एक Variable बनाया है और उसमें एक सेंटेंस हमने स्टोर कर लिया, हेलो javascript, ठीक है, हेलो javascript डेवलपर, डेवलपर लिख लो, ठीक है। अब बेसिकली यहाँ पर हुआ क्या है, एक बेसिकली इसको कहते हैं स्ट्रिंग, जिसको एक से ज़्यादा वर्ड्स हों उसको हम स्ट्रिंग कहते हैं। String is transferred in sentence variable. तो ये Variable थे, variable is use to hold different types of data, different types of data को होल्ड करवाने के लिए। अब इसको हम यूज़ कैसे कर सकते हैं, अलर्ट करवा दो इसको, एज यहाँ पर, तो एज यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगी, इक्कीस आ गया यहाँ पर, क्योंकि एज में इक्कीस स्टोर था, ठीक है। अब यहाँ पर और भी आप जो मर्ज़ी लगा सकते हैं, alert for example height alert करवा देते हैं, तो यहाँ पर एज के साथ हाइट भी आ जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर ऑन the very next आप यहाँ पे लिख भी सकते हो हाइट is यहाँ पर, और फिर यहाँ पर प्लस लगाकर और फिर नेक्स्ट कर सकते हो। अब यहाँ पर इक्कीस आ गया और यहाँ पर हाइट is five point three आ गया, ठीक है। तो Variables को इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप स्पेस देनी है तो फिर आप यहाँ पर एक स्पेस कोटेशन डालनी पड़ेगी। ये देखो height is five point three. I hope so कि ये आपको समझ आ गया होगा कि Variable को कैसे डिक्लेयर करना है, कैसे बनाना है और कैसे उसको यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमारे पास हो गया क्लियर कि भाई ट्रांसफ़र टू अनदर element. अब हमने, हम एक और एग्जांपल करते हैं जिसमें हम Variable की वैल्यू को ट्रांसफ़र करते हैं किसी element के अंदर। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मेरे पास एक पी है और यहाँ पर आई, यहाँ पर मैं आईडी दे देता हूँ, इसको आईडी दे दी इन्फो की, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने ट्रांसफ़र करना है, अब document dot get element by ID मैंने उसको एक्सेस करना है। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक्सेस किया इन्फो को, डॉट इनर इनर, और यहाँ पर लगाता हूँ H T M L. Inner H T M L में मैं ट्रांसफ़र करता हूँ या टेक्स्ट लगा देता हूँ, इनर टेक्स्ट, इसमें मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूँ सेंटेंस को, सेंटेंस को ट्रांसफ़र कर देते हैं, सेंटेंस और लेटर को, ठीक है। अब यहाँ पर सेंटेंस और लेटर दोनों ही ट्रांसफ़र हो जाएंगे इसको शो होने के बाद। ये देखो हेलो javascript डेवलपर और ए जो है ये लेटर था हमारे पास, ठीक है। स्पेस देनी हो बीच में तो फिर आप कोटेशन ऐड कर सकते हैं बीच में प्लस के सिंबल के यूज़ करते हुए। अब ये देखो हेलो javascript डेवलपर ए, ठीक है। I hope ये आपको समझ आ गई होगी कि भाई करना कैसे है, ठीक है। आप, आप नींद आ रही है यार, खैर। अच्छा, यहाँ पर आप मैं इसको अरेज कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक बटन बनाता हूँ, ठीक है, बटन, और इसको मैंने आईडी दे दी इन्फो की, ठीक है। इन्फो की आईडी देने के बाद यहाँ पर मैं कर देता हूँ C user info, C user info, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो, यहाँ पर एक हम बना लेते हैं, एक फंक्शन बना लेते हैं, on click dot inner text is equals to sentence, इस तरह से करके देखते हैं भला होता है कि नहीं होता। रिफ़्रेश किया, सी यूज़र इन्फो, अब इस पर क्लिक करने पर कोई चेंज नहीं आया, तो इसका मतलब है इसके साथ अटैच करना पड़ेगा, एक हमें फंक्शन भी अटैच करना पड़ेगा, क्योंकि हमें पता है कि इवेंट के साथ हमें फंक्शन अटैच करना पड़ता है। तो यहाँ पर फंक्शन लगाऊंगा, ठीक है, और यहाँ पर again we will use info, यहाँ पर हम इन्फो को तो गेट कर चुके हैं ना, तो यहाँ पर मैं अलर्ट ही करवा देता हूँ, for example alert sentence plus letter, ठीक है। अब यहाँ पर इस पर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर आ गया हेलो javascript डेवलपर और फिर ए आ गया सेंटेंस और जो है ना वो लेटर, ये प्रिंट हो गया, ठीक है। आई होप सो कि ये आपको समझ आ चुकी होगी ये करने कैसे हैं, क्योंकि ये बड़ा ही सिंपल है, ठीक है, कि बटन के क्लिक होने पर कुछ हो, Variables में डेटा पहले ही स्टोर होता है, वो शो हो जाता है, ठीक है। Variables means change, we need to data values, हमें ज़रूरत पड़ती रहती है जिसको हमने परफॉर्म करना होता है, कैलकुलेशंस करनी होती हैं, ऑपरेशंस अप्लाई करने होते हैं, इसी वजह से तो हम Variables बनाते हैं और उनको यूज़ करते हैं, ठीक है। हमें आप आई होप सो कि आपको समझ आ गई होगी, Variable एक कंटेनर है जिसमें वैल्यू स्टोर होती है, ठीक है, और हम उस वैल्यू को अलर्ट कर सकते हैं, उसको शो कर सकते हैं, उसके साथ ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, और कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना है। अल्लाह हाफिज़।